हेलो फ्रेंड्स, मैं जितेंद्र कुमार सिंह आप लोगों का आपके अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज से आपका नया साल 2022 स्टार्ट हो चुका है। इसकी हम आपको ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं और आपके मंगलमय और सुखद भविष्य की कामना करते हैं। आज हम आप लोगों के लिए ये जो है मॉडल पेपर इंग्लिश का लेकर आए हैं, क्योंकि हमारे बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको अभी ये जानकारी नहीं है कि हमारा जो पेपर होगा कक्षा बारह का इंग्लिश का, उसका पैटर्न क्या होगा, वो कैसा आएगा। मान लिया कोई पिछले पैटर्न की तैयारी करता रहे और पेपर उसको दूसरा मिल जाए तो इससे परेशानी होगी। इसके लिए हम जो है आज नया पैटर्न से पेपर जो आपका 2021-22 पैटर्न जो बोर्ड का है उस पर आधारित ये लेकर चल रहे हैं मॉडल पेपर। ये किस तरीके का आएगा, पूरा एक मॉडल पेपर आपको क्वेश्चन बाय क्वेश्चन जो है सीरियल से समझाया गया है। अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर पर। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको किसी लिटरेचर के टॉपिक पर या ग्रामर के टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो तो आप हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हम उस टॉपिक पर आपके द्वारा बताए गए टॉपिक पर वीडियो बनाने का जल्दी से जल्दी प्रयास करेंगे। तो देखते हैं आज ये नया मॉडल पेपर जो हमारा 2021-22 का पैटर्न है इंग्लिश का, वो किस तरीके से आपका पेपर आएगा, इसको आज डिटेल में लेकर के चलते हैं, विस्तार से आपको समझाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, क्वेश्चन पेपर आपका तीन घंटे पंद्रह मिनट का होगा, थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स का होगा और एक ही पेपर हंड्रेड मार्क्स का होगा। ये पेपर आपको जो है फोर सेक्शंस में आपका पेपर डिवाइड होगा, ए बी एंड सी, और सभी सेक्शंस करना आपको कंपलसरी होगा। आपको पंद्रह मिनट टाइम जो है वो पेपर पढ़ने का दिया जाएगा और तीन घंटे टाइम जो है वो पेपर को सॉल्व करने का दिया जाएगा। तो इस तरीके से आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट टाइम टोटल दिया जाएगा इस पेपर को हल करने में, जो कि पूरा पेपर आपका सौ नंबर का निर्धारित है। तो इसमें जो फोर सेक्शंस हैं उसमें ग्रामर सेक्शन होगा, वो ऑप्शनल भी आ सकता है और डिस्क्रिप्टिव भी आ सकता है, यानी वैकल्पिक वैकल्पिक भी हो सकता है। तो चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन जो है आपका, एक पैसेज आपको बड़ा सा दिया होगा, जैसे हमने यहाँ पर बहुत बड़ा पैसेज नहीं लिया है आपका, जिसे आपको देखने में कोई परेशानी ना हो। तो ये पैराग्राफ लिया है हमने, ये आपका 15 नंबर्स का टोटल पहला क्वेश्चन होगा। रीडिंग का रीडिंग का जो है सेक्शन ए जो है उसका नाम रीडिंग होगा। तो वो रीडिंग पर आधारित होगा, मतलब आपको ये पूरा पैराग्राफ ध्यान से पढ़ना है और उस पर आधारित इसके नीचे जो है जो क्वेश्चन दिए होंगे वो आपको करना होगा। पेपर ये जो है मान लिया जो पैराग्राफ आपका दिया होगा पैसेज, वो इतना बड़ा भी हो सकता है और इससे ज़्यादा बड़ा भी हो सकता है। इसके अलावा उसमें ए बी सी टी करके सेक्शंस भी डिवाइड हुए हो सकते हैं और पैराग्राफ भी चेंज हुए हो सकते हैं। तो इस तरीके का पैराग्राफ होगा और इस पर आधारित जो क्वेश्चन होंगे वो कुछ इस तरह के क्वेश्चन होंगे। जो आपके फोर क्वेश्चंस होंगे वो आपके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होंगे, यानी कि जिनको विस्तार से आपको जो है पैराग्राफ पर, पैराग्राफ से जो है छांट करके लिखना होगा। फोर क्वेश्चन तक डिस्क्रिप्टिव होंगे जो कि आपको पैराग्राफ से छांट करके लिखना होगा। क्वेश्चन फिफ्थ होगा, उसको कम से कम थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया होगा, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। और इसमें जो है आपको जैसे ये भी हो सकता है कि जो अंडरलाइन पोर्शन है उसको भी आपको जो है कहेगा इसका एक्सप्लेन करिए, या जो है आपसे एंटोनम्स पूछ सकता है या साइनोनिम्स पूछ सकता है या वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो है पूछ सकता है। यानी कुल मिलाकर ये होगा कि पैराग्राफ पर ही आधारित आपके ये क्वेश्चन फाइव होंगे और अगर आपने प्रैक्टिस बढ़िया की है तो ये पंद्रह नंबर आपको आसानी से मिल जाएंगे। उसके बाद जो है आपका सेक्शन बी जो है जो राइटिंग स्किल का होगा, तो इसमें जो है आपको टॉपिक्स दिए होंगे। क्वेश्चन सेकंड जो होगा उसमें कुछ टॉपिक्स दिए होंगे, थ्री टू फाइव टॉपिक्स दिए होंगे, उन पर आपको आर्टिकल लिखना होगा, या उन पर आर्टिकल अगर आप नहीं लिखते हैं तो नीचे आपको जो है एक और टॉपिक दिया होगा, उस पर आपको डिटेल में आर्टिकल लिखना होगा, लगभग हंड्रेड से वन फिफ्टी वर्ड्स में उस पर आर्टिकल जो है लिखना होगा। तो ये आर्टिकल आपको कम से कम जो है थ्री से फोर टॉपिक्स दिए होंगे, उन पर आधारित जो है आपको यह डिटेल में लिखना होगा, लगभग हंड्रेड से वन हंड्रेड फिफ्टी वर्ड्स तक। तो ये आसानी से अगर आप जो है इसकी अभी से प्रैक्टिस कर लेंगे तो आसानी से आप इसको लिख लेंगे, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। ये दस नंबर का क्वेश्चन आपका होगा।
इसके बाद क्वेश्चन थर्ड जो होगा वो आपका जो है टेन मार्क्स का होगा। थर्ड क्वेश्चन टेन मार्क्स का होगा। जो क्वेश्चन जो है आपको लेटर लिखना होगा, जिसमें लेटर आपका ऑफिशियल लेटर हो सकता है, कंप्लेंट लेटर हो सकता है, बिजनेस लेटर हो सकता है। तो इसमें भी आपको ऑप्शन मिलेगा, इसमें भी आपको जो है ऑप्शन मिलेगा। टू क्वेश्चंस होंगे जिनमें जो है आपको वन क्वेश्चन करना होगा, यानी दो आपके लेटर्स दिए होंगे, जो आपको इजी लगे और सूटेबल लगे उसको विधिवत विस्तृत ढंग से आपको जो है लिखना होगा। और लेटर्स कैसे लिखे जाते हैं ये जो है हम वीडियोज में जो है हमने बताया है। अगर आपने आपको जो है कोई दिक्कत हो रही है तो आप जो है जा कर के वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है लेटर लिखे जाते हैं। आप प्लेलिस्ट में हमारी जाइए, उसमें आपको मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपका सेक्शन सी जो होगा वो ग्रामर पर आधारित होगा। सेक्शन सी आपका जो है वो ग्रामर पर आधारित होगा। ये वैकल्पिक भी हो सकता है और डिस्क्रिप्टिव भी हो सकता है। जैसे इसमें जो है आपका वैकल्पिक दिया हुआ है, अल्टरनेटिव जो है पहला जैसे आया है आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, तो इस पर जो है जैसे लिखा है school for infant and young children, तो इसमें जो है आपको नीचे फोर ऑप्शंस दिए होंगे जिनको आपको करना होगा, ये दो नंबर का होगा। उसके बाद आपका जो है एक आइडियम होगा, आइडियम होगा उसको जो है उसके नीचे आपकी जो फोर मीनिंग्स जो है उसकी दी हुई होंगी आइडियम की, और उस आइडियम की फोर मीनिंग्स में से आपको जो है छांट करके जो सुइटेबल आपको लगे वो जो है लिखना होगा। तो ये थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत होगी, इसको जो है थोड़ा सा आप जो है रिवीजन कर लीजिए, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। फिर फोर्थ क्वेश्चन का जो सी क्वेश्चन होगा वो साइनोनिम पर आधारित होगा, यानी साइनोनिम आपका जो है वर्ड दिया होगा और उसके नीचे फोर ऑप्शंस दिए होंगे। जो ऑप्शन आपको अप्रोप्रिएट उसमें लगता है उस ऑप्शन को आप जो है कॉपी में लिख दीजिए, और या जो है आपको ओ एम आर सीट भी हो सकता है दी जाए, वैसे मुश्किल है ओ आर एम सीट दी जाए, आपको जो है लिखना ही होगा जहाँ तक कॉपी में अपनी, तो उसमें फोर अल्टरनेटिव्स में से जो आपको सूटेबल लगता है वो जो है आपको लिखना है। उसके बाद जो फोर डी क्वेश्चन होगा वो हो आपको एक सेंटेंस दिया होगा, सेंटेंस में एरर होगी, यानी सेंटेक्स का होगा, तो एरर होगी और उसमें फोर पार्ट्स दिए होंगे और पूछेगा कौन से पार्ट में एरर एरर है। जैसे we prevented him to go there, इसमें जो है दिया हुआ है हिम टू गो there, अगर इनमें कोई गलती है तो बताइए, नहीं तो नो एरर पे आपको टिक करना है।
उसके बाद आगे बढ़ते हैं। फोर ई क्वेश्चन जो होगा वो एंटोनम लिखना होगा। एंटोनम किसी एक वर्ड का जिसे वंडर दिया हुआ है, इसमें फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं जिनको आपको एंटोनम लिखना है। उसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन स्टार्ट होगा। फाइव नंबर क्वेश्चन जो ए होगा नंबर, वो दो नंबर का होगा। इसमें दो डायरेक्ट इनडायरेक्ट आपके दिए होंगे, दो जो है सेंटेंस डायरेक्ट इनडायरेक्ट के दिए होंगे, जिनमें से एक सेंटेंस को आपको करना होगा जो आपको ईजी दिखे, वो आप आसानी से जो है उसको करते हैं। फिर फाइव बी क्वेश्चन होगा जो वो आपका जो है सिंथेसिस का होगा। सिंथेसिस आपने पढ़ी होगी तो उसमें भी दो सेंटेंस आपके दिए होंगे, दो में से आपको एक करना होगा, एक ऑप्शनल होगा। आप दोनों में से कोई एक क्वेश्चन कर सकते हैं और आपके सिंपल, कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड तीनों में से कोई एक सेंटेंस बनाने को कह देगा, वो आपको जो आपको इजी लगे वो आप जो है कर सकते हैं। उसके आगे बढ़ते हैं, देखते हैं फाइव सी क्वेश्चन जो होगा वो ट्रांसफॉर्मेशन से होगा। ट्रांसफॉर्मेशन से आपके टू क्वेश्चंस दिए होंगे, जिनमें एक क्वेश्चन आपको करना होगा, जो भी आपको अच्छा लगे उसके आगे इंस्ट्रक्शन दी हुई होगी ब्रैकेट में कि आपको जो है उस सेंटेंस को किस तरीके से बदलना है, ये आपकी इंस्ट्रक्शन दी हुई होगी। तो आपको जो अप्रोप्रिएट दो में से लगे, जो अच्छा लगे, इजी लगे, वो आप उसको जो है आसानी से कर सकते हैं, उसी को करिए विद कॉन्फिडेंस, ऐसे नहीं करना है। उसके बाद जो है आपका सेंटेक्स से सेंटेंस दिए होंगे, फोर, थ्री are four sentence दिए होंगे, जिनमें एक आपको जो है करेक्ट करना होगा। फिर आपके होमोफोन्स दिए होंगे, होमोफोन्स जो है दो जोड़ी दिए होंगे, जिसमें से एक जोड़ आपको जो है करना होगा, इनकी मीनिंग लिखनी हो, उनका जो है इस तरीके से अपने सेंटेंस में यूज करना होगा कि उनका मीनिंग जो है बिल्कुल क्लियर हो जाए। और ध्यान रखिए फ्रेंड्स, जो आपको क्वेश्चन आता हो वही आप करें विधिवत सावधानी से, क्योंकि सब क्वेश्चंस में से सब क्वेश्चन पे ऑप्शन होगा सब क्वेश्चन में। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स जो होगा वो आपका ट्रांसलेशन का होगा। ट्रांसलेशन एक पैराग्राफ पूरा दिया होगा, वो आपको जो है ट्रांसलेशन प्रैक्टिस पर ही आधारित है, तो उसकी प्रैक्टिस आपको विधिवत करनी होगी, तभी आप ट्रांसलेशन को कर पाएंगे। ट्रांसलेशन पाँच नंबर का होता है, तो ऐसी कोई परेशानी वाली बात नहीं, ट्रांसलेशन आसानी से आप कर देंगे। बस आप जो है विधिवत ट्रांसलेशन की प्रैक्टिस अभी से शुरू कर दीजिए, क्योंकि अभी आपका समय काफ़ी है, क्योंकि ये बताया जा रहा है ऐसा कि इलेक्शन के बाद ही आपके एग्ज़ाम्स होंगे, तो अभी आपके पास टाइम है काफ़ी जो है, अगर विधिवत आप प्रैक्टिस करते हैं तो आसानी से आप जो है ट्रांसलेशन कर लेंगे।
और अगर आपको जो है पूरा मॉडल पेपर जो है सेट चाहिए हैं तो आप या तो आंसर ले लीजिए या हमें जो है आप फ़ोन करके बता सकते हैं, हम आपको जो है पीडीएफ इसकी भेज देंगे। फिर सेक्शन डी जो होगा वो आपको लिटरेचर से होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन से सेक्शन डी स्टार्ट होगा। सेक्शन डी में जो सेवेंथ क्वेश्चन होगा उसमें जो प्रोज से क्वेश्चन होंगे वो थ्री क्वेश्चंस कम से कम दिए होंगे, जिसमें से आपको टू क्वेश्चंस करने होंगे। ये टू क्वेश्चन जो है वो लगभग फोर्टी वर्ड्स का प्रत्येक क्वेश्चन होगा और फोर फोर मार्क्स से होंगे, यानी टोटल जो है सेवन नंबर क्वेश्चन जो है वो एट नंबर का होगा, जिनको आपको जो है करना होगा। काफ़ी आसान होंगे ये भी क्वेश्चन बहुत, जितना जो है थर्टी परसेंट सिलेबस इस साल हटाया गया है, यानी प्रोज में जो आपके फाइव चैप्टर्स हैं उन्हीं में से साठ क्वेश्चन आएंगे, काफ़ी हार्ड नहीं आएंगे। तो आप सावधानी से चैप्टर को पढ़िए, फिर उस पर आधारित क्वेश्चन आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। और क्वेश्चन नंबर एट जो होगा प्रोज से डिटेल होगा, उसको भी आपको सेवन मार्क्स में करना होगा एट्टी वर्ड्स में। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन जो होगा वो हो पोएट्री पर, पोएट्री का एक पैराग्राफ दिया होगा और उस पर उसी जो है स्टेंजा पर पोएट्री का एक स्टेंजा दिया होगा क्वेश्चन नंबर नाइन में, और उसी स्टेंजा पर आधारित नीचे जो है थ्री क्वेश्चंस दिए होंगे। वो क्वेश्चंस आपके पैराग्राफ पर आधारित होंगे और उनमें फिगर ऑफ स्पीच भी पूछा जा सकता है। ये थ्री क्वेश्चंस जो होंगे वो टू टू मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, यानी टोटल सिक्स मार्क्स का ये पेपर जो है ये क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन आपका होगा, यानी सिक्स नंबर का जो है क्वेश्चन नंबर नाइन आपका होगा। इसको जो है आपकी फाइव पोएम्स आपके जो है सिलेबस में इस साल हैं, तो उनको आप जो है विधिवत पढ़ लीजिए, और अगर विधिवत पढ़ लेंगे तो उन पर आधारित क्वेश्चन आप आसानी से कर लेंगे, कोई जो है बहुत मुश्किल काम नहीं है, आसानी से आप जो है ये कर लेंगे। उसके बाद जो क्वेश्चन आपका अगला है क्वेश्चन नंबर टेन है। क्वेश्चन नंबर टेन में आपकी सेंट्रल आइडिया पूछी जाएगी जो फोर नंबर की होगी। सेंट्रल आइडिया जो है थ्री सेंट्रल आइडिया दी हुई होंगी कम से कम, और इसमें से आपको एक सेंट्रल आइडिया करनी होगी। तो जो आपको जो है आसान सेंट्रल आइडिया लगे वो आप जो है उसको कर सकते हैं। तो ये फोर सेंट्रल आइडिया जो है थ्री सेंट्रल आइडिया दी हुई होंगी, ये फोर मार्क्स की सेंट्रल आइडिया होगी। उसके बाद जो है जो क्वेश्चन नंबर इलेवन होगा, क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है सप्लीमेंट्री से होगा, साठ क्वेश्चंस होंगे, टू क्वेश्चंस आपको करने होंगे फोर्टी फोर्टी वर्ड्स में, और ये फोर फोर मार्क्स से दोनों क्वेश्चन होंगे। मतलब क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका जो है वो एट मार्क्स का होगा, यानी थ्री क्वेश्चंस दिए होंगे, थ्री में से आपको जो भी आसान लगे वो टू क्वेश्चंस आपको सप्लीमेंट्री पर यानी विस्तार पार्ट से आपके जो है करने होंगे। उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व आपका आएगा वो हो विस्तार पार्ट से ही जो है डिटेल में आएगा, जो कि 150 वर्ड्स में आपको करना होगा। ये क्वेश्चन आपका सेवन मार्क्स का होगा, यानी सेवन मार्क्स का क्वेश्चन होगा। इसमें टू क्वेश्चंस आपके दिए होंगे, यानी इस पर भी आ, इसमें भी आपको ऑप्शन मिलेगा। तो टू क्वेश्चन में जो आपको जो भी क्वेश्चन आसान दिखे, जैसे हमने इसमें दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, आप इनको पढ़िए, इसी हिसाब से आपका Model Paper पूरा आएगा। और उसी इन्हीं जो है क्वेश्चंस में से दो क्वेश्चंस में से वन क्वेश्चन आपको करना होगा। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका पूरा Model Paper हमने समझा दिया है कि किस प्रकार का आपका Model Paper आएगा, यानी डिटेल में हमने बता दिया है और आप इसको देख सकते हैं विधिवत। और इसी तरीके से आपको अपनी जो है तैयारी जारी रखनी है। और अभी ये मत आप समझें कि अभी समय बहुत है, अभी न देखें, आप जो है विधिवत अपनी तैयारी करते रहें, क्योंकि धीरे-धीरे तैयारी करेंगे तभी जो है आप विधिवत तैयारी कर पाएंगे। दूसरी चीज़, अगर आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो तो या तो हमारी प्लेलिस्ट में जा कर के आप देख सकते हैं। अगर वीडियो उसमें प्लेलिस्ट में नहीं है उस टॉपिक पे तो हमें आप कमेंट करके बताएं और हम आपके बताए हुए टॉपिक पर वीडियो बनाने का ज़रूर प्रयास करेंगे। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।